हेलो दोस्तों, वेलकम, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज आप सभी के सामने एक बेहद इंपॉर्टेंट जानकारी मैं आपको लेकर आ गया हूं, जो कि हमारे SSC MTS की Cut Off से रिलेटेड है। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आप तक पल पल की अपडेट मैं पहुंचाता रहूं। तो आइए बिना समय खराब किए साथियों वीडियो को स्टार्ट करता हूं। सबसे पहले दोस्तों मैं यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पर आप देख लीजिए SSC MTS 2021 की वैकेंसीज। MTS में आपको तीन हज़ार छः सौ अट्ठानबे पोस्ट मिली थी, जबकि हवलदार के लिए आपको 3603 पोस्टें मिली थी, यानी कि टोटल लगभग 7301 पोस्टें थी। ये आप याद रखिए। वहीं पर अगर हम बात करें 2022 में, यानी कि जो हमारी वैकेंसीज इस समय आई हुई हैं, ये 1825 वालों के लिए 9329 थी, 1827 वालों के लिए 2665 थी और हवलदार के लिए 529, यानी कि टोटल 12523। ये हमारी टोटल वैकेंसीज थी। आंकड़ा देखें तो लगभग दो गुना से थोड़ा सा कम वैकेंसी है, काफी ज्यादा डिफरेंस है, 5000 का डिफरेंस है। आगे देखते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं यहाँ पर बात करूं आपको कि 2021 में हमारे कितने बच्चों को किस किस चीजों के लिए बुलाया था एसएससी ने, ठीक है, ध्यान समझिए। तो एसएससी ने 2021 में ईडब्ल्यूएस से 4050 कैंडिडेट और हवलदार के 2160 कैंडिडेट, वहीं एससी के 5270, एसटी के 2720, एक्स सर्विसमैन 1990, OH कैटेगरी, एचएच कैटेगरी और OBC में आप समझते हैं सबसे ज़्यादा 1,12,000, VH, अदर PWD और अनरिजर्व, इतने बच्चों को उसने बुलाया। ठीक है प्यारे बच्चे, ध्यान रखिएगा। अब इतने बच्चों का अगर हम टोटल देखें तो चौवालीस हज़ार पाँच सौ नब्बे MTS में आ गए और चौबीस हज़ार पाँच सौ सत्तर हवलदार में आ गए। जब हमने इन दोनों को जोड़ा तो वैकेंसी की कहानी हमारे पास आई, यानी कि टोटल बच्चों की उनहत्तर हज़ार एक सौ साठ। अब उनहत्तर हज़ार एक सौ साठ बच्चों को एसएससी ने बुलाया, यानी कि वैकेंसी 7,301 थी। अगर मैं इसका 9 टाइम्स भी करूं तो ये हमें लगभग पैंसठ हज़ार के आसपास मिल रहा है। तो 9 गुना से ज़्यादा बच्चों को इसने बुला रखा है। 2021 का ये आंकड़ा है आपके सामने। इस हिसाब से अगर हम सोचें तो 2022 में साथियों वैकेंसी है 12,523। अगर वो 9 गुना बच्चे को बुलाएगा तो 1,12,707 बच्चे हो जाएंगे। और आप सब जानते हैं इसके बाद सिर्फ और सिर्फ डीवी प्रोसेस होनी है और पोस्ट है हमारे पास 12,000। तो प्यारे बच्चे वो कितने बच्चों को और किस बेस पे छाटेगा, ये सबसे बड़ी बात है। तो वो बच्चे कम करने के लिए निश्चित तौर पर Cut Off को हाई रख सकता है। ठीक है, निश्चित तौर पर Cut Off को हाई रख सकता है। अब बात ये बनती है कि सर Cut Off हाई क्या इतनी ज़्यादा हो जाएगी कि सारे बच्चे ही छट जाएंगे? तो इसका एक बड़ा एसएससी सॉल्यूशन और निकाल सकता है प्यारे बच्चों, और वो ये है कि वो फेज़ 1 की भी Cut Off निकाल देगा।
और जब फ़ेज़ वन की Cut Off निकालेगा तो मैक्सिमम बच्चे, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जानते थे निगेटिव मार्किंग है नहीं तो अटेम्प्ट खूब किया है उन्होंने, मैक्सिमम बच्चों के छट जाने के यहाँ पर चांस बन सकते हैं। और अगर ऐसा हुआ तो वाकई में Cut Off में चेंजेस बहुत ज़्यादा आ जाएँगे, है ना। कल दोस्तों मैंने एक वीडियो डाली थी, उसमें मैंने एज ग्रुप के हिसाब से एवरेज अटेम्प्ट्स बताए थे कि कितना गुड अटेम्प्ट्स हुए हैं। और फिर बाद में मैंने आपसे कहा भी था कि नॉर्मलाइज्ड होकर हमारी जो Cut Off लगभग जाएगी वो 120 प्लस ही जानी है। अगर आप लोवेस्ट कैटेगरी में भी हैं तो 100 प्लस अगर आप ला रहे हैं, लोवेस्ट मतलब एस सी एस टी में, तो 100 प्लस नंबर अगर आपकी बन जा रहे हैं तो आप किसी न किसी स्टेट के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। तो प्यारे बच्चे, आप वीडियो को ध्यान से सारे बच्चे सुना करो। पहली बात तो वो Cut Off नहीं थी, वो गुड अटेम्प्ट मैंने बताया था, Cut Off का जिक्र मैंने बाद में किया था, है ना। फिर कमेंट में आप सब अजीब अजीब सी बातें करने लगते हो, ठीक है प्यारे बच्चे। तो ये आपको दिमाग में छापना होगा कि अगर एसएससी इतने बच्चों को बुलाती, मैं कह रहा हूँ इतने को भी नहीं, अगर उसने सात आठ गुना भी बुला ली तो ये अपने आप में बहुत आंकड़ा हो जाएगा, फिर बच्चों को किस बेस पर छांटा जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। ठीक, अगर मैं मेरे प्यारे बच्चों की बात करूँ तो 2021 में जो रिजल्ट हमारा आया था 1825 वालों के लिए जो हमारी Cut Off गई थी, जरा उस पर एक नजर दौड़ा दीजिए, ठीक है, 2021 में तो यहाँ पर अनरिजर्व के लिए बिहार में 93.06 लगभग मैक्सिमम देखने को मिली, और एसटी के लिए ये यहाँ पर, ये आप ध्यान रखिएगा, उत्तर प्रदेश में 81.47 देखने को मिली, एसटी के लिए यहाँ पर 63.82, ठीक है प्यारे बच्चे। ऐसे ही आप झारखंड का देख सकते हैं 82, उड़ीसा 75, वेस्ट बंगाल 81, कर्नाटक 68, केरला 79, छत्तीसगढ़ 77, मध्य प्रदेश 79, और एसटी कैटेगरी का भी आप यानी कि लोवेस्ट कैटेगरी की देखते रहिए तो 56.63, ये देखिए अब कर्नाटक में यहाँ पर बहुत ज्यादा कम देखने को मिल गई, ठीक है, बहुत ज्यादा कम, 58 केरला में, एससी एसटी में, ठीक है, माफ कीजिए एसटी में। तो ये आप ध्यान से देखिए प्यारे बच्चे। हिमाचल में अगर बात करूं तो हिमाचल में 76, पंजाब में 76, यानी कि जो आंकड़े हमारे पास रह रहे हैं वो 70 से ऊपर ही जा रहे हैं, और 85, 90 ये मैक्सिमम जा रहा है, 85 तक नॉर्मली, ठीक है। ये परसेंटेज के आधार पर अगर मैं बात करूं मेरे प्यारे बच्चे तो आप 150 में अपना परसेंटेज निकाल लीजिए, 150 का 70% यानी कि लगभग 105। तो अगर 105 प्लस आप हैं तो चांस बनते हैं कि आप किसी ना किसी स्टेट में जरूर हो सकता है अप्लाई कर सको या पा जाओ। मेरे प्यारे बच्चे, अगर 105 रॉ आपके बन रहे हैं तो नॉर्मलाइज होकर ये 10-15 तक तो जरूर पहुंच जाएंगे ना। तो अगर 10-15 तक पहुंच जा रहे हैं तो आप एलिजिबल हो, आप इसको मानो, क्योंकि यहाँ पर तो हमारे पास चारों सेक्शन थे, इंग्लिश, मैथ, रीजनिंग, जीके। इस बार जो आपकी Cut Off बनानी है वो सिर्फ जीके और इंग्लिश पर बननी है, जहां पर सबसे ज्यादा चांस है निगेटिव होने की, और निगेटिव भी छोटा मोटा नहीं है, तीन पर एक सही सवाल आपका कट जाना है, तो ये एक बड़ा वेटेज निगेटिव का है प्यारे बच्चे, ठीक है। अब आप देखिए 55.14 तेलंगाना की, ठीक है, 52.87 तमिलनाडु। तो ऐसा नहीं है प्यारे बच्चे, सिलेक्शन होता है। गोवा देखिए 38.07, 31.07 गुजरात, है ना।
तो जब ये कंडीशन पिछले ईयर वैकेंसी कम थी, पैटर्न में बदलाव हुआ, वैकेंसी ज़्यादा हो गई इस बार, और अगर हम फिर भी ये मान के चले कि वैकेंसी बहुत ज़्यादा जाएगी तो हाँ जा सकती, लेकिन केवल कुछ स्टेट्स के लिए जो हमेशा हाई जोन में रहते हैं, मैंने आपको बताया भी, ठीक है। तो बिल्कुल नेगेटिव आप मत सोचें। मैंने आपसे पहले भी कहा कि अगर आप 100 प्लस हो प्यारे बच्चे और जनरल ओबीसी वाले 115 प्लस हैं, तो आप पॉजिटिव रहिए कि रिजल्ट में हो सकता है मेरे लिए चांस बने, ठीक है प्यारे बच्चे। नेगेटिव होप कभी मत रखिए, पढ़ते रहिए और अपने आप को पॉजिटिव बनाए रखिए, ठीक है। उम्मीद करता हूं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी और जो मेरा एम था आपको समझाना कि हाँ ऐसा भी होता है, ठीक है, तो वो आप ध्यान रखिएगा। और मुलाकात करूंगा मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, जानकारी यही देनी थी प्यारे बच्चे कि बिल्कुल उम्मीदें मत खोइए, किस्मत सबका साथ दे सकती है, थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा आपको नॉर्मलाइजेशन मार्क का। एक और बात मेरे प्यारे बच्चे, है ना, ये जो 30-40 नंबर का नॉर्मलाइजेशन है, मैंने आपसे पहले भी कहा था कि इतना डिफरेंस नहीं आएगा, ठीक है, 20-25 नंबर का मैक्सिमम डिफरेंस नॉर्मलाइजेशन से होगा, इससे ज्यादा नहीं होने वाला, ठीक है, क्योंकि चौरासी हजार के आंकड़े और लाखों के आंकड़ों में डिफरेंस तो आ जाएगा, ठीक है प्यारे बच्चे। तो उम्मीद रखिए, पॉजिटिव रहिए और स्वस्थ रहिए। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा। Bye bye.